आप सभी को नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हम वर्धमान महावीर कोटा ओपन यूनिवर्सिटी के practical camp के बारे में। दोस्तों, आज यानी 30 सितंबर को वर्धमान महावीर कोटा ओपन यूनिवर्सिटी में प्रैक्टिकल संबंधी जो भी अपडेट जारी किए उन सभी पर आज की इस वीडियो पर चर्चा करने वाले। दोस्तों 30 सितंबर को practical Vardhman Mahavir Kota open university ने सभी रीजनल सेंटर के अनुसार practical camp संबंधी Vmou की वेबसाइट पर जो है नोटिफिकेशन या आदेश या न्यूज़ अपडेट कर दी गई है। दोस्तों, जिन्होंने वर्धमान महावीर कोटा ओपन यूनिवर्सिटी में जनवरी 2021 सेशन में defaulter का फॉर्म भरा है, एमएससी फिजिक्स प्रीवियस और फाइनल, उनके practical camp है वो वर्धमान महावीर कोटा ओपन यूनिवर्सिटी ने डेट जारी कर दी। किन की डेट जारी की, कब की, इस संबंध में आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं। दोस्तों, अगर आप नए तो आपके अपने चैनल पी आर इंडिया को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि Vmou रिलेटेड सभी प्रकार की इंफॉर्मेशन सबसे पहले मिल। चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जिन्होंने वर्धमान महावीर कोटा ओपन यूनिवर्सिटी में डिफ़ॉल्ट का फॉर्म भरा है जनवरी 2021 में, जनवरी 2021 में, जिनका एग्जामिनेशन 17 दिसंबर 2021, और ये practical camp उनके लिए केवल defaulter वालों के लिए जिन्होंने जनवरी 2021 में defaulter का फॉर्म भरा है। किसमें भरा है? एमएससी फिजिक्स प्रीवियस और फाइनल ईयर practical camp संबंधी ये नोटिफिकेशन है। ये आज ही तीस नौ दो हज़ार बाईस को वर्धमान महावीर कोटा ओपन यूनिवर्सिटी अपनी वेबसाइट पर अपडेट किया है। और ये जो practical camp है ये सभी रीजनल सेंटर वालों के और सभी रीजनल सेंटर वालों को एक ही जगह आयोजित करने वाले हैं, वो जगह आज की इस वीडियो अभी डिस्कस करने वाले हैं। दोस्तों, एमएससी भौतिक कार्यक्रम की निर्धारित अवधि में आने वाले पूर्व वर्षों के एमएससी भौतिक के प्रवेशित विद्यार्थी जिनका विश्वविद्यालय में पहली बार प्रवेश सत्रह जनवरी 2018 या उससे पहले का, ये practical camp है उनके लिए जिन्होंने जनवरी 2018 से Vmou एडमिशन लिया है और जनवरी 2021 में उन्होंने defaulter का फॉर्म भरा है। किस कोर्स में? तो एमएससी भौतिक फाइनल ईयर और प्रीवियस ईयर में। उनके लिए Vmou ने practical camp संबंधी जो नोटिफिकेशन है वो जारी कर दिया है सभी रीजनल सेंटर वालों के लिए। और दोस्तों, उनका practical camp कब होगा, उन कहाँ होगा, उनका practical camp कहाँ होगा? तो दोस्तों, उनका practical camp होगा है वो अलंकार माँ महिला पीजी महाविद्यालय जयपुर में, दोनों का एक ही जगह, स्थान एक जगह है। उनके कार्यक्रम का नाम एम पी एस जीरो पाँच, एम पी एस जीरो दस। अब बात रही कैंप कब स्टार्ट होंगे, तो कैंप दोस्तों स्टार्ट होंगे अठारह दस दो हज़ार बाईस और अठारह दो दस दो हज़ार बाईस को आपको सुबह आठ बजे अलंकार महिला पीजी महाविद्यालय जयपुर में उपस्थित होना। चाहे आपने defaulter का फॉर्म भरा जयपुर रीजनल सेंटर से या अजमेर, कोटा, सभी रीजनल सेंटर वालों का जो practical camp और एग्जाम है वो जयपुर अलंकार पीजी महाविद्यालय में आयोजित होगा। और ये प्रायोगिक शिविर नोटिफिकेशन विश्वविद्यालय के आदेश क्रमानुसार जो ये अठारह सौ दो हज़ार बाईस के अंतर्गत जारी किया गया है, ये ओल्ड स्कीम के तहत है। अब दोस्तों, ओल्ड स्कीम कैंप और न्यू स्कीम क्या होती है इसके बारे में आज की इस वीडियो में आगे चर्चा करने वाले हैं।
अर्हता रखने वाले एमएससी और भौतिक के सभी रीजनल सेंटर के प्रायोगिक defaulter विद्यार्थियों को सूचित किया, जिन्होंने January 2021 में defaulter का फॉर्म भरा, जो वीएम में एडमिशन लिया 2018 से पहले, उनके लिए practical camp है। और प्रायोगिक defaulter विद्यार्थी प्रायोगिक सेवा प्रायोगिक परीक्षा दिसंबर 2000 आयोजन केवल जयपुर में आयोजित किया गया। चाहे आपने जयपुर रीजनल सेंटर में एडमिशन लिया, चाहे कोटा में लिया, चाहे जोधपुर में लिया, चाहे उदयपुर, उनके लिए सभी एक ही जगह पर ये practical camp हो गया, जिस जगह का नाम है अलंकार महिला पीजी महाविद्यालय जयपुर में अठारह दस दो हज़ार बाईस से स्टार्ट हो रहा है। आपको सुबह आठ बजे वहाँ उपस्थित होना है। और उपरोक्त वर्णित ऐसे एमएससी भौतिक पूर्वार्ध उत्तरार्ध प्रायोगिक defaulter विद्यार्थी एमएससी भौतिक पूर्वार्ध उत्तरार्ध परीक्षा सत्र दिसंबर 2021 के लिए आयोजित होने वाले प्रायोगिक सामान्य नियमानुसार बैंक सालान और जो ऑनलाइन defaulter प्रायोगिक परीक्षा फॉर्म है वो सत्रह दस दो हज़ार बाईस को अपने अपने रीजनल सेंटर पर नहीं सॉरी जयपुर रीजनल सेंटर पर व्यक्ति रूप व्यक्तिगत रूप से जमा करवाना। यानी आपको अठारह तारीख को आपको स्टार्ट हो रही है practical exam और कैंप, तो आपको जो बैंक का सालान और defaulter प्रायोगिक परीक्षा फॉर्म है वो सत्रह दस दो हज़ार बाईस को जयपुर रीजनल सेंटर पर आपको जमा करवाना होगा। और उपरोक्त defaulter प्रायोगिक हेतु ऑनलाइन ऑनलाइन विकल्प नहीं, ये, ये जो सालान और ये इसका ऑनलाइन विकल्प नहीं जमा करवाने का, आपको ये ऑफलाइन वहाँ जाकर एक दिन पहले जमा करवाना होगा। और आपको पता है कि आपको practical camp में वो पिछहत्तर प्रतिशत हाजिरी उपस्थित करवानी, इससे कम करवाई तो आपको practical camp में बैठने नहीं दिया जाएगा। अब दोस्तों बात करते हैं ओल्ड स्कीम और न्यू स्कीम क्या होता है इसके बारे में। और विद्यार्थियों को शिविर के दौरान रहने खाने की व्यवस्था अपने स्तर पर करनी होगी और आपको एक सरकारी पहचान पत्र लाना है साथ में, और सभी विद्यार्थियों को सरकार द्वारा कोविड नियमों को करने का है। दोस्तों एक practical camp में आता है ओल्ड स्कीम कैंप, एक आता है न्यू स्कीम कैंप। ये क्या होता है इसके आज की इस वीडियो अभी चर्चा करने वाले। दोस्तों ओल्ड स्कीम कैंप का अभिप्राय है कि जिनके कार्यक्रम की निर्धारित अवधि अभी तक पूरी नहीं हुई और जिनका वीएम कोटा में एमएससी फिजिक्स पहली बार प्रवेश होता जुलाई 2018, January 2018 जुलाई 2017 या इसके पूर्ववर्ती सत्र, यानी जिनका प्रवेश सत्र है वो पुराना है, यानी जुलाई दो हजार January 2018 से पहला उनके ओल्ड स्कीम कैंप कहते हैं, जिन्होंने defaulter का फॉर्म भरा है उन्हें ओल्ड स्कीम कहते हैं, और जिनके स्कूल नंबर इस प्रकार उनको ओल्ड स्कीम कैंप में रखा जाता है। और न्यू स्कीम के अंतर्गत जिनका कार्यक्रम अधिक पूरी नहीं हो, जिनके वीएम को एमएससी कार्य पहली बार प्रवेश जुलाई 2019 और जुलाई 2019 के बाद जिसका एडमिशन है चाहे जुलाई 2021 हो और January 2019 हो, उनको रखा जाएगा वो न्यू स्कीम कैंप यानी नए कैंप वाले, और उनका प्रैक्टिकल जो सॉरी उनका स्कूल नंबर है वो इस प्रकार स्टार्ट होंगे।
तो फ्रेंड्स, आपके practical camp है वो सभी रीजनल सेंटर वालों के January 2021 defaulter वालों के आयोजित हो रहे हैं। अलंकार पीजी महाविद्यालय सुबह आठ बजे अठारह दस दो हज़ार बाईस को आयोजित होगा। और दोस्तों vmou से संबंधित practical camp, एग्जाम, असाइनमेंट संबंधित सभी प्रकार की इन्फॉर्मेशन सबसे पहले प्राप्त करने के लिए आपके अपने चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपको नोटिफिकेशन समय समय पर मिलते रहेंगे। तब तक धन्यवाद।